कि यह हिन दोस्तों SMW चैनल में आपका स्वागत है अगर आप इस चैनल पर नए है तो नए वीडियो अपडेट पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो आज का वीडियो है जो गवर्मेंट एक बिल ले करके आने क्रिप्त वाली है सीध काली शतर में क्रिप्टो करेंशी अपर जो प्र्इवेंट क्रिप्टो करेंशी है उसको पूरी तरह से या फिर पार्शली करिफ़ इसको बैंक किया जाए गाए इसके उपर बात करेंगे सबसे पहले हम जानते लिवार्चुछ आन जích है क्यैंक्र ओपर government का कोई regulation नहीं है या कोई bank का कोई regulation नहीं है यह क्रिप्टो करंसी है जैसे कि आप सभी जानते हैं कि क्रिप्टो करंसी का जो business है आज इंडिया के अंदर बहुत जादा अच्छे तरीके से या फिर बहुत जादा इसमें investment हो रही है लेकिन problem यह है कि इसका जो एक कोई regulation नहीं है तो इसके ओपर government regulation लाने की तयारी में है और regulation अच्छा है regulation होना चाहिए क्योंकि कल को अगर कोई problem create होती है तो problem के लिए फिर बाद में government को ही आरोप लगाए जाएंगे कि government अभी तक इसके ओपर कोई regulation नहीं लेके आई कि हब हलो का पैसा डूबना शुरू होगा या फिर कोई fraud हो जाएगा तो इसके ओपर government को ही blame किया जाएगा इससे पहले ही government काफी अच्छा decision है और दूसरी चीज़ सबसे पहले लेकिन problem यह है कि सबसे पहले इसके ओपर कोई regulation बने ऐसे कि कौन सी currency हमको यूज कर सकते हैं कौन सी नहीं ऐसे नहीं कि उठा करके कोई भी सारी currencies ban कर दे कोई regulation तो होनी चाहिए सीधा है इसको ban करना कोई option नहीं होगा ऐसे ही अब बात करते हैं कि इसको पूरी तरह से परती बंद किया जा सकता है यह थोड़ा सा मुस्किल है क्यूंकि आज इंडिया के ही अंदर लगबक 10 करोड यूजर्स जो है इसको बाय और सेल करते हैं मतलब इन्वेस्टमेंट किये हूए और इसका एक मैं आपको इक data बताता हूं जो इंडिया के ऑंदर जो जिन्हों ने इंवेस्टमेंट किया है बिजने इसके इसक करता से पूरी तरह से परती बंद करना थोड़ा सा मुस्की लोगा, जैसे हम बात करते हैं किन कंट्रियों में क्या पोजिशन है, नेपाल के अंदर ये पूरी तरह से परतिबंदी थे, इसी तरह रूस में भी काफी अच्छा टैक्स इसके उपर लिया जाता है, जैसे कि इसके रेगुलेट किया जा सके, वियतनाम म हैं कि इसमें कितने लोग लगबग प्रभावीत होंगे, 10 करोड के अरॉंड इसके उपर, इसके अंदर थोड़ा सा पैनिक सिच्वेशन में हैं, तो 10 करोड लोग इसके उपर, सीधा सा इन लोग के उपर प्रभाव पड़ेगा, ऐसे हम बात करते हैं कि, इसको किस तरह से regulate करेगी Government Those ऐसा हो सकता है कि पूरी तरह से प्र्ती बंद ना करकर इसको जैसे कि हम लेन देन के रूप में सको प्रयोग किया जा सके और assets की रूप में भी इसको प्रियोग ना किया जा सके इस तरह से government इसको regulate करेगी तो पूरी तरह इसको ban तो नहीं किया जाएगा सायद तो इसके उपर तो थोड़ा सा काम करना भी बाकी है सीथ कालिन सतर में इसके उपर कोई बिल लेके आने वाली है government तो देखते हैं कि government क्या करती है इसमें लाने के लिए थैंक्स और वाचिंग और प्लीज सब्सक्राइब चैनल और नई अपडेट पाने के लिए और लाइक और शेयर जरूर करें अपनी ये वीडियो अपडेट अपने दोस्तों तक पहुचाने के लिए थैंक्यू धन्यवाद